जी मुझे उमीद है आप मेरी स्क्रीन देख पा रहे हैं और यह है पोटेंशल इंकम का चार्ट यह पोटेंशल इंकम का चार्ट है यह हमें जो है वो पहले भी कई बारी देखा है आपको मैं थोड़ा सा रिलाइस करवाना है कि किस तरीके से अभी तक ग्रोथ हुई है प्राइस पर हुआ था फर्स्ट आइट यू पहला आइट यू हुआ था जिसका मतलब था इनिशियल टोकर्न ओफरिंग जिस तरीके से मुफलिफ कंपनीज जब मार्केट में आती है तो वो जो स्टॉप मार्केट में आती है वो कहलाती है कि हम आईपियो कर रही है इनिश प्राइजशियल प्राइज फे प्राइज उसका उपर चला गया इस तरह घर कम्पनी जो आती है जिड स्पर्थ मार्किट में कम्पनी आती है तो आइप उस कटी है इनीचे प्राइज आप रही है इसका प्राइज अइन्टो करेंग एक Class यह बैला आईटा था जिरोकोंट जिरोओं टू fВ Royal पर और य에 हुआ था चल्द महीने पहले दूसरा आईटी ओ जो है सेंड आइटी ओ वह आपका त्री सेंट की जी बिल्कुल सेकंड आइटियो आपका होना है त्री सेंट की प्राइस पे और ये सेकंड आइटियो जो है ये है फर्स्ट मई को या सेकंड मई को ये अपने पास नोट कर लें आप लोग फर्स्ट मई या सेकंड मई को आपका दूसरा IDEO है जिसमें 0.03 की प्राइस के उपर जो है वो आपको टोकन्स मिलेंगे ठीक है और उसके बाद आपका तीसरा IDEO जो है न वो है जुलाई के अंदर जुलाई की फर्स्ट यह सेकंड को लेकिन इस तीसरे IDEO की देट को मैं उतना इंडोर्स मही कर रहा तो जो मही में सेकंड आइटियो है वो तीन सेंट की प्राइस के होने है आज की प्राइस क्या है आज की प्राइस भी तीन सेंट है तो एपरल के बकाया जो दिन रहते हैं अगर आज 10 एपरल है और 20 दिन बताया रहते हैं तो इन 20 दिनों में भी 3 सेंट करेगा प्राइस और फिर जब आईटियो होगा तो आईटियो के अंदर भी 3 सेंट प्राइस रहेगा अब आईटियो's का फॉर्णूला समझ लें किसी भी आईटियो के अंदर जो आपको प्राइस मिलेगा वो मिलेगा बल्क में बाइक करने पर यहानि स्लोट बाइक कहते हैं अगर आगर आउब 20.000 भाइच करना चाहते हैं तो आपको आउटियो और टोकन बाइक करना चाहते है आप तो उससे पहले ले लेने चाहिए अगर नहीं से मिलते हैं तो अगर आप 10,000 टोकन लेना चाहते हैं तो ITO से पहले खरीदें अगर आप 500 टोकन खरीदना चाहते हैं ITO से पहले खरीदें आप 90,000 खरीदना चाहते हैं तब भी ITO से पहले खरीदें क्योंकि ITO के अंदर आपको 0.03 नहीं मिलेगा, एक लाग token से कम, और जब ITO जैसे ही complete होगा, ये ITO एक दिन में भी, ये ITO basically कोई time frame नहीं है, ITO के लिए tokens की value, quantity decided है, यानि तकरीबन 1.5 billion, यानि तेड़ अरब tokens का ITO है, जिस तरह पहला ITO जल्दी से खत्म हो गया था, 0.125 की price पे था, उसमें ज्यादा token थे, पहले ITO में 2.5 billion tokens थे, इस ITO में सिरफ 1.5 billion token है, शायद 1.5 पे नहीं है, 1.25 तीक है, तो ये जो tokens हैं, उससे तकरीबन आज़े tokens available हैं, और वो tokens जो थे, वो 26 ज़ाद लोगों ने participate किया और ले गए, और जबके community total उसका साड़े 4 लाख लोगों की थी, और आज जो community है, वो एक करोर से ज़ादा लोगों की है, मजीद बढ़ है और 20,000 को मिला, तो आज एक करोर लोग फिरिदना चाहरे हैं, तो आप समझिए कि token 10,000 लोगों के लिए हैं, तो इसलिए ITO के अंदर भी पूरा active तरीके से आपने उसकी planning करनी है, preparation करनी है, अगर आप ITO में buy करना चाहते हैं, जितने भी buy करना चाहते हैं, policy company की जो मेरा ख्याल है आएगी, वो यही है कि एक account एक ही slot buy कर सकता है, यही एक लाग token ही buy कर सकता है, तो आपको करना यह है कि जो ITO में participation करनी है, उसके लिए USDT या BUSD, मुझे exactly नहीं पता, अपने पास arrange कर के रखें, अपने personal wallet में रखें, इसी को नहीं रेजने, अपने पास रखने है अपने पास रखें, USDT रखा होगा तो मौके पर convert कर लीजेगा, BUSD होगा तो BUSD directly use कर लीजेगा, लेकिन जो जो दिन करीब आएंगे, आपको उसके बारे में मजीद information मिलेगी, उस information की रोचनी के अंदर जो है, वो आप अपनी तयारी रखिएगा, लेकिन एक लाग से कम token आप उसमें नहीं पाई कर सकेंगे, साकिंड आइटियो में, तीन सेंट की प्राइस पे,